दोस्तों, Pelican एक ऐसा पक्षी है जिसे पक्षियों के दुनिया का मगरमच्छ भी कहा जाता है। इसके चोंच और गर्दन से लगकर एक थैली लगी होती है जो करीब 12 लीटर पानी को स्टोर करके रख सकती है, जिसके दम पर ये अपने आप को महान शिकारी समझ बैठती है। और इसकी मदद से ये कभी कभी तो फैल्कन का भी शिकार बड़ी आसानी से कर उसे पूरा का पूरा जिंदा ही निगल जाती है। ये अपने चोंच के दम पर अपने से बड़े शिकारी पे भी हमला कर देती है और अपने औकात से बाहर जाकर शिकार करने लग जाती है। और उस ओवर कॉन्फिडेंस का नतीजा आप खुद ही देख सकते हैं। दरअसल ये Pelican एक कछुए का शिकार करने चला था, लेकिन उस कछुए ने तो उल्टा उसी की थैली को फाड़ के रख दिया, जिसके दम पे ये बड़े से बड़े मछली को आसानी से निकल जाती है और उसे अपने फटे हुए थैली को लेकर वहां से 9 2 11 होना पड़ा। अब ये Pelican ज्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह सकती। ऐसा इसलिए नहीं कि ये थैली के फटने के दर्द से मारा जाएगा, दरअसल इसकी थैली काफी पतली होती है जिसे इसको ज्यादा दर्द नहीं होगा, लेकिन इस थैली के फट जाने से इसको भूखा मरना होगा, क्योंकि ये जब भी किसी शिकार को निगलने की कोशिश करेगा शिकार इसके फटे हुए थैली से बाहर आ जाएगा।